हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। छियासठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा को ध्यान में रखते हुए घटना चेक की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत भारतीय राज्य व्यवस्था एवं शासन के क्वेश्चन का रिवीजन करवाया जा रहा है ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं पॉलिटी के क्वेश्चन। आज का टॉपिक है राष्ट्रपति। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे हम लोग समझने का प्रयास करते हैं। तो चलिए देखते हैं। भारत का राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक होता है। अनुच्छेद बावन के अनुसार भारत एक राष्ट्रपति होगा। अनुच्छेद तिरपन के तहत संघ की समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है। इस शक्ति का प्रयोग वह संविधान के अनुसार स्वतः या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। अनुच्छेद चौवन के अनुसार राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल द्वारा होता है। राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में सदस्य के दोनों सदनों, राज्यसभा, लोकसभा के निर्वाचित सदस्य और राज्य विधान सभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बिरानवे द्वारा दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों को भी निर्वाचक मंडल में शामिल किया गया। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में जम्मू कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को अभी शामिल नहीं किया गया है। नेक्स्ट है, हालाँकि जम्मू कश्मीर और जम्मू और कश्मीर राज्य के रूप में उसकी विधानसभा निर्वाचित सदस्य निर्वाचक मंडल में शामिल थे। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के चुनाव में मनोनीत सदस्य एवं विधान परिषद के सदस्य भाग नहीं लेते हैं। नेक्स्ट फैक्ट है, राष्ट्रपति का चुनाव अनुपातिक प्रतिनिधि द्वारा प्रतिनिधि के अनुसार एकल संक्रमणीय मत और गुप्त मतदान द्वारा होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति चुनाव से संबंधित सभी विवादों की जांच व फैसले उच्चतम न्यायालय में होते हैं तथा उसका फैसला अंतिम होता है। राष्ट्रपति के चुनाव इस आधार पर चुनौती नहीं की जा सकती कि निर्वाचक मंडल अपूर्ण है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद अंठावन में राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताएं हैं, भारत का नागरिक हो, 35 वर्ष की आयु पूरा कर चुका हो और लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता बताई गई है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के चुनाव में नामांकन के लिए उम्मीदवार के कम से कम 50 प्रस्तावक व 50 अनुमोदक होना चाहिए। नेक्स्ट है, जमानत राशि के रूप में पंद्रह हजार रुपया जमा करना होता है। यदि उम्मीदवार कुल डाले गए मतों का एक बटा छः भाग प्राप्त करने में असमर्थ रहता है तो जमानत राशि जब्त कर ली जाती है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद छप्पन में राष्ट्रपति की पदावधि पद ग्रहण की तारीख से पाँच वर्ष तक का उल्लेख है। अब हम लोग देखते हैं अनुच्छेद छप्पन एक क में के अनुसार भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करके देता है। उपराष्ट्रपति इसकी सूचना लोकसभा अध्यक्ष को तुरंत देता है। अनुच्छेद छप्पन दो भारतीय संविधान का अनुच्छेद सत्तावन राष्ट्रपति के पद के लिए किसी व्यक्ति के पुनर्निर्वाचन की पात्रता निर्धारित करता है।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के अनुसार राष्ट्रपति के निर्वाचन में जनसंख्या से तात्पर्य वर्ष उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या द्वारा निर्धारित जनसंख्या से है। नेक्स्ट है चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 द्वारा इसे वर्ष 2026 तक के लिए निर्धारित किया गया है। नेक्स्ट अनुच्छेद उनसठ एक के अनुसार यदि संसद के किसी सदन का या किसी राज्य के विधानमंडल के किसी सदन का कोई सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो जाता है तो ये समझा जाएगा कि उसने उस सदन में अपना स्थान राष्ट्रपति के रूप में अपने पद ग्रहण की तारीख से रिक्त कर दिया है। नेक्स्ट है अनुच्छेद साठ के तहत भारत के राष्ट्रपति को शपथ भारत का मुख्य न्यायाधीश दिलाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट है, वर्तमान में राष्ट्रपति का वेतन पाँच लाख रुपए है। राष्ट्रपति का वेतन भारत के संचित निधि से दिया जाता है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अनुच्छेद छप्पन एक ख के अनुसार राष्ट्रपति पर महाभियोग संविधान के अतिक्रमण के आधार पर चलाया जा सकता है। अनुच्छेद इकसठ में राष्ट्रपति का महाभियोग की प्रक्रिया उल्लेख है। अनुच्छेद इकसठ दो के अनुसार महाभियोग का आरोप तब तक नहीं लगाया जाएगा जब तक कि ऐसा आरोप लगाने की प्रस्तावना किसी ऐसे संकल्प में अंतर्विष्ट नहीं है जो कम से कम चौदह दिन की ऐसी लिखित सूचना को दिए जाने का प्रस्ताव पारित न किया गया हो। नेक्स्ट है, इस प्रकार चौदह दिन की अग्रिम सूचना के साथ ही संकल्प पर सदन कुल सदस्य संख्या के कम से कम एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर भी होने चाहिए। नेक्स्ट अनुच्छेद बासठ दो के अनुसार यदि राष्ट्रपति पद की रिक्ति राष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग और पद से हटाए जाने के कारण हुई हो तो पद की रिक्ति भरने के लिए निर्वाचन रिक्ति होने की तारीख के पश्चात यथाशीघ्र उसे और प्रत्येक दशा में छः माह बीतने से पहले किया जाएगा। यदि मृत्यु, त्याग पत्र और हटाए जाने की स्थिति में राष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो पदभार का कार्यभार उपराष्ट्रपति संभालेगा। नेक्स्ट है, यदि किन्हीं कारणों से उपराष्ट्रपति भी उपलब्ध नहीं है तो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या तो न रहने पर वरिष्ठतम न्यायाधीश राष्ट्रपति के कार्यों को संपादित करेगा। नेक्स्ट है, अनुच्छेद सतहत्तर के अनुसार भारत सरकार के समस्त कार्यपालिका कृत राष्ट्रपति के नाम किए जाएँगे, जाते हैं। नेक्स्ट है, अनुच्छेद अठहत्तर के तहत राष्ट्रपति प्रधानमंत्री की सूचना प्राप्त करने का अधिकार प्राप्त करता है। अनुच्छेद 108 के तहत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन बुला सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, अनुच्छेद 111 के अंतर्गत प्रावधान है, राष्ट्रपति संसद संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक पर स्वीकृति प्रदान करेगा या अपनी स्वीकृति रोक लेगा अथवा विधेयक धन विधेयक के अलावा को पुनर्विचार हेतु सदन को लौटा सकेगा। यदि विधेयक सदन द्वारा संशोधन सहित उनके बिना फिर से पारित किया जाता है और राष्ट्रपति के समक्ष पुनः प्रस्तुत किया जाता है तो राष्ट्रपति उस पर स्वीकृति नहीं रोकेगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति धन विधेयक को पुनर्विचार हेतु नहीं लौटा सकता।
वस्तुतः धन विधेयक सदन में राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति से ही प्रस्तुत किए जाते हैं। नेक्स्ट फैक्ट है, राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद ही विधेयक कानून बनते हैं। अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति के अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई है। नेक्स्ट है, अनुच्छेद बहत्तर के तहत भारत के राष्ट्रपति को क्षमादान की शक्ति प्रदान की गई है। अनुच्छेद एक सौ तिहत्तर के तहत राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श का अधिकार दिया गया है। भारत का राष्ट्रपति तीनों सेनाओं, थल सेना, वायु सेना, नौसेना का प्रधान सेनापति होता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति राष्ट्र का प्रतिनिधि करता है, परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता। किसी भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का संवैधानिक अधिकार राष्ट्रपति के पास है। अब हम लोग देखते हैं भारत के राष्ट्रपति के कार्यकाल और उनके नाम। तो पहला है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 26 जनवरी से 1950 से 13 मई उन्नीस सौ बासठ, एक से तीसरे क्रम तक व्यक्ति के अनुसार पहला क्रम, कार्यकाल के अनुसार एक से तीन। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन तेरह मई से उन्नीस सौ बासठ से तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ, ये चौथे थे कार्यकाल के अनुसार और व्यक्ति के अनुसार दूसरे स्थान पे। नेक्स्ट है डॉक्टर जाकिर हुसैन तेरह मई से उन्नीस सौ सड़सठ से तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर तक और कार्यकाल के अनुसार पाँचवें और व्यक्ति के अनुसार तीसरे। वराहगिरि वेंकटगिरी कार्यवाहक थे तीन मई उन्नीस सौ उनहत्तर से बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर। नेक्स्ट है न्यायमूर्ति मोहम्मद हिदायतुल्लाह कार्यवाहक बीस जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर। वराहगिरि वेंकटगिरी फिर बने चौबीस अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर से चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर। नेक्स्ट है डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद चौबीस अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर से ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर। नेक्स्ट है बी डी जस्ती कार्यवाहक ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर। नेक्स्ट है नीलम संजीव रेड्डी पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरासी। नेक्स्ट है ज्ञानी जैल सिंह पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरासी से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी। नेक्स्ट है आर वेंकट रमन पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतासी से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरानवे। नेक्स्ट है डॉक्टर शंकर दयाल शर्मा पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ बिरानवे से पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे। नेक्स्ट है डॉक्टर के आर नारायण पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ संतानवे से पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो तक। Doctor A P J Abdul Kalam पच्चीस जुलाई दो हज़ार दो से पच्चीस जुलाई दो हज़ार सात तक। ये तेरहवां स्थान थे कार्यकाल के अनुसार और इनका व्यक्ति के अनुसार ग्यारहवां थे। नेक्स्ट है प्रतिभा पाटिल पच्चीस जुलाई 2007 से पच्चीस जुलाई 2012 और कार्यकाल के अनुसार चौदह और व्यक्ति के अनुसार बारहवां थी। प्रणब मुखर्जी पच्चीस जुलाई 2012 से 25 जुलाई 2017 ये कार्यकाल के अनुसार पंद्रह में और व्यक्ति के अनुसार तेरह में थे। नेक्स्ट है रामनाथ कोविंद, अभी वर्तमान में है, 25 जुलाई 2017 से अब तक है। यह कार्यवाह कार्यकाल के अनुसार सोलहवें स्थान पर और व्यक्ति के अनुसार चौदहवें स्थान पर हैं। अब हम लोग प्रश्न के माध्यम से देखते हैं।
तो पहला क्वेश्चन है, कथन है, संघीय कार्यपालिका का मुखिया भारत का राष्ट्रपति होता है। कारण राष्ट्रपति की शक्ति की कोई सीमा नहीं है। कौन सा कथन सही है? तो कथन ए सही है, परंतु आर गलत है। इसकी व्याख्या देखिए, संविधान के अनुच्छेद तिरपन के तहत संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होती है, अतः कथन ए सही है, संघीय कार्यपालिका का मुखिया भारत का राष्ट्रपति होता है। अनुच्छेद चौहत्तर एक के तहत राष्ट्रपति अपने कृत्यों का प्रयोग मंत्रिपरिषद की सलाह पर करता है। इस प्रकार कारण गलत है, क्योंकि राष्ट्रपति की शक्तियों पर संविधान के अंतर्गत सीमाएँ अभ्यारोपित की गई है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं सीधे और अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा। इसकी व्याख्या है, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन, जिसमें संघ की कार्यपालिका शक्ति निहित होगी और इसका प्रयोग इस संविधान के अनुसार स्वयं अपना अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा करेगा, अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार होता है? तो अप्रत्यक्ष मतदान से। इसकी व्याख्या है, भारत में राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधि पद्धति द्वारा के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा होता है। ऐसे निर्वाचन में मतदान गुप्त होता है। अनुच्छेद चौवन के अनुसार निर्वाचक गणों में सदस्य के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य और राज्य विधानसभाओं में निर्वाचित सदस्य तथा दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। अर्थात जनता राष्ट्रपति के निर्वाचन में प्रत्यक्ष भाग नहीं लेती। इस प्रकार राष्ट्रपति का निर्वाचन अप्रत्यक्ष निर्वाचन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथन है, भारत का राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष निर्वाचन से चुना जाता है। कारण है, एक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था जो संसद के दोनों सदनों और राज्यों की विधान सभाओं के निर्वाचित सदस्यों को मिलाकर बनता है। तो इसका आंसर सी होगा। कथन और कारण दोनों सही है, कथन कारण का स्पष्टीकरण करता है। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है तो एकल हस्तांतरित मत प्रणाली द्वारा और अनुपातिक मत प्रणाली द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल में सदस्य होते हैं तो इसका आंसर होगा संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, इसके बाद सभी राज्यों की विधानसभा में निर्वाचित सदस्य, दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। इसकी व्याख्या देखिए, संविधान के अनुच्छेद चौवन राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्यों का प्रावधान करता है, जिसके निम्नलिखित सदस्य होते हैं। पहला, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, दूसरा, राज्यों के विधानसभा में निर्वाचित सदस्य, तीसरा, दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभा में निर्वाचित सदस्य। सत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानवे द्वारा अंतः स्थापित। नोट है, राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में जम्मू और कश्मीर संघ राज्य क्षेत्र की विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों को अभी शामिल नहीं किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के सत्तरवें संविधान द्वारा भारत के राष्ट्रपति चुनाव के जिन दो केंद्र शासित प्रदेशों का भाग लेने का अधिकार दिया गया है तो वो है दिल्ली और पुदुचेरी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु निर्वाचक गण में सम्मिलित नहीं है? तो राज्यों के विधान परिषदों के निर्वाचित सदस्य सम्मिलित नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के निर्वाचन हेतु निर्वाचक गण के सदस्य है? नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर दीजिए। तो इसका आंसर होगा केवल दो और तीन, राज्य विधानसभाओं के सभी निर्वाचित सदस्य और संघ राज्य क्षेत्रों के विधानसभाओं के सभी निर्वाचित सदस्य। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए चुनाव मंडल के सदस्य होते हैं तो हो जाएगा लोकसभा के चुने गए सदस्य, राज्यसभा के चुने गए सदस्य और राज्य विधानसभा के चुने गए सदस्य। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति चुने जाते हैं तो इसका होगा राज्यसभा, लोकसभा और राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य द्वारा। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रपति चुना जाता है तो इसका आंसर इसमें नहीं दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के चुनाव प्रकरण के लिए सही नहीं है? तो निर्वाचक मंडल के अपूर्ण होने के आधार पर राष्ट्रपति का चुनाव स्थगित किया जा सकता है। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद चौवन के तहत राष्ट्रपति का चुनाव एक निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है। इसमें संसद तथा राज्यों की विधानसभा में निर्वाचित सदस्य शामिल होते हैं। दिल्ली और पुदुचेरी की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों को भी इसमें शामिल किया गया है। निर्वाचक मंडल में अपूर्ण होने अर्थात किसी विधानसभा के बर्खास्त होने की वजह राष्ट्रपति की चुनाव स्थगित नहीं किया जा सकता है। राष्ट्रपति की चुनाव को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि निर्वाचन मंडल अपूर्ण है। अन्य सभी विकल्प सही है। राष्ट्रपति निर्वाचन मामले में A R nineteen seventy four S C sixty eighty two supreme court को निर्णय दिया गया है। राष्ट्रपति पद के लिए निर्वाचन को इस आधार पर न तो स्थगित किया जा सकता है, न ही अवैध ठहराया जा सकता है कि किसी राज्य विधानसभा को भंग करने जा, किए जाने पर के कारण निर्वाचक नियमावली अधूरी थी। अतः डी विकल्प सही नहीं है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति के उम्मीदवार के प्रस्ताव का अनुसमर्थन किया जाना चाहिए कम से कम। तो इसमें आंसर नहीं दिया, इसकी व्याख्या देखिए। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति निर्वाचन अधिनियम उन्नीस सौ बावन उन्नीस सौ संतानवे के यथा संसूचित के तहत भारत के राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के लिए कम से कम पचास निर्वाचकों, निर्वाचक सांसदों और विधानों विधायकों का प्रस्ताव होना आवश्यक है। साथ ही कम से कम पचास निर्वाचकों, निर्वाचित सदस्यों और विधायकों द्वारा इस प्रस्ताव का अनुसमर्थन किया जाना चाहिए। उन्नीस सौ संतानवे से पूर्व प्रस्तावों का अनुमोदन की संख्या दस थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। पहला, भारत के राष्ट्रपति चुनाव के निर्वाचक मंडल में विधानसभा के निर्वाचित सदस्य के मत का मूल्य इक्वल टू राज्य की जनसंख्या बटा राज्य की विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या गुने सौ जनसंख्या सौ की जनसंख्या।
नेक्स्ट है, एक निर्वाचित सदस्य, संसद सदस्य के मत का मूल्य है सभी निर्वाचित विधानसभा सदस्यों को मत या कुल ज्ञान बटा निर्वाचित संसद सदस्यों की कुल संख्या। तीसरा है, आखिरी चुनाव में पाँच हज़ार मतदाता थे तो इसका आंसर होगा केवल दो। इसकी व्याख्या देखिए, राष्ट्रपति के चुनाव का तरीका सूत्र अनुच्छेद पचपन में वर्णित है, जिसके अनुसार केवल विकल्प बी सही है। विधानसभा में निर्वाचित सदस्य के मत का मूल्य is equal to राज्य की जनसंख्या is equal to राज्य की विधानसभा में निर्वाचित सदस्यों की संख्या इंटू एक हज़ार is equal to संसद के निर्वाचित सदस्य के मत का मूल्य is equal to सभी निर्वाचित विधानसभा सदस्यों की मतों की कुल मान is equal to निर्वाचित सदस्य, संसद सदस्यों की कुल संख्या। टिप्पणी है, उपयुक्त सूत्र से यदि शेषफल आधे से कम हो तो नहीं गिना जाएगा, यदि ज़्यादा हो तो उसे एक गिना जाएगा। बारहवें राष्ट्रपति चुनाव में वर्ष 2017 में संपन्न पंद्रहवें राष्ट्रपति चुनाव में भी अड़तालीस सौ छियानवे मतदान मतदाता थे, अतः कथन तीन गलत है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के सदस्य संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्रत्येक एमएलए के वोट का मूल्य अलग अलग राज्य में अलग अलग होता है। दूसरा, लोकसभा के सदस्यों की वोट का मूल्य राज्यसभा के सदस्यों की वोट के मूल्य के अधिक होता है। तो इसका आंसर केवल एक होगा। इसकी व्याख्या देखिए, संविधान के अनुच्छेद पचपन में दी गई राष्ट्रपति के निर्वाचन की रीति के अनुसार राष्ट्रपति का निर्वाचन अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा होता है, जिसमें राज्य की विधानसभा को निर्वाचित सदस्य और संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। राज्य की विधानसभा के प्रत्येक सदस्य का मत मूल्य निम्न सूत्र से निकाला जाता है। राज्य की जनसंख्या is equal to विधानसभा के कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या इंटू एक हज़ार। प्रत्येक राज्य की जनसंख्या कुल निर्वाचित सदस्यों की संख्या भिन्न भिन्न होने के कारण प्रत्येक एमएलए विधान सदस्य का मत मूल्य अलग अलग राज्य में अलग अलग होता है। इस प्रकार कथन एक सही है। नेक्स्ट है, संसद के एक सदस्य का मत मूल्य निकालने हेतु निम्न सूत्र का उपयोग किया जाता है। सभी राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्यों के मत मूल्य का योग is equal to मतलब बाईस संसद के दोनों सदनों लोकसभा प्लस राज्यसभा के निर्वाचित सदस्यों की संख्या। अतः स्पष्ट है कि लोकसभा के प्रत्येक सदस्य तथा राज्यसभा के प्रत्येक सदस्य का मूल्य समान होता है। यदि एक सदस्य के मत मूल्य की गणना की जाए तो दोनों सदनों के प्रत्येक सदस्य के मत का मूल्य एक समान सात सौ आठ होता है। अतः कथन दो गलत हो जाएगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के निर्वाचन में राज्य का मुख्यमंत्री मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता है यदि वह राज्य विधानमंडल में उस सदन का सदस्य हो। इसकी व्याख्या देखिए, अनुच्छेद चौवन के अनुसार राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य विधानमंडल के उच्च सदन अर्थात विधान परिषद के सदस्य मतदान नहीं कर सकते। यदि मुख्यमंत्री इस सदन का सदस्य है तो वह राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करने के लिए पात्र नहीं होता है।
नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में राज्य की विधानसभा के प्रत्येक निर्वाचित सदस्य के वोटों की संख्या उस राज्य की जनसंख्या को विधानसभा की कुल निर्वाचित सदस्य संख्या द्वारा विभाजित कर प्राप्त भागफल की एक हज़ार के गुणकों के बराबर होती है। वर्तमान स्थिति उन्नीस सौ संतानवे में जनसंख्या से तात्पर्य किस वर्ष की जनगणना द्वारा अभिनिश्चित जनसंख्या से है? तो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या। इसकी व्याख्या है, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा राष्ट्रपति के निर्वाचन में जनसंख्या का उन्नीस सौ इकहत्तर द्वारा उन्नीस सौ इकहत्तर की जनसंख्या द्वारा अभिनिश्चित संख्या से है। ऐसा वर्ष 2000 तक के लिए निर्धारित किया गया था। अब चौरासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2001 द्वारा इसे वर्ष 2026 के लिए निर्धारित किया गया है। संविधान अनुच्छेद पचपन के स्पष्टीकरण से इस बात का उल्लेख किया गया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के उम्मीदवार के लिए क्या आवश्यक नहीं है? तो पढ़ा लिखा हो। इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद अंठावन एक में राष्ट्रपति निर्वाचित होने के लिए अर्हताओं का उल्लेख किया गया है कि इसमें जिसके अनुसार उम्मीदवार का पढ़ा लिखा होना अर्हता नहीं है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्रपति के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, वह भारत में जन्मा नागरिक हो। दूसरा, उसे पैंतीस वर्ष की उम्र पूरी कर लेनी चाहिए। तीसरा, इसे संसद का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखनी चाहिए। तो इसका आंसर होगा केवल दो सही है। इसकी व्याख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक सांसद अथवा विधानसभा का सदस्य राष्ट्रपति निर्वाचित हो सकता है, परंतु निर्वाचित होने के तुरंत उपरांत अपनी सदस्यता छोड़नी होगी। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचित योग्यता निर्धारित करता है? तो अनुच्छेद संतावन। नेक्स्ट है, अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव का कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जा सकता है। इसकी व्याख्या है, अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को अनुच्छेद इकहत्तर एक के अनुसार भारत के सर्वोच्च न्यायालय को सौंपा जाएगा और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इसका विनिमय विनिमय अंतिम होगा। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पाँच वर्ष तक अपने पद पर रहता है अपने पद ग्रहण के दिन से। इसकी व्याख्या अनुच्छेद छप्पन एक के अनुसार राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण से पाँच वर्ष तक की अवधि तक पद धारण करता है। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके देते हैं? तो इसका आंसर होगा उपराष्ट्रपति। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद छप्पन एक क के अनुसार भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को संबोधित करके देता है और उपराष्ट्रपति इसकी सूचना लोकसभा अध्यक्ष को तुरंत देता है अनुच्छेद छप्पन दो के तहत। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको सौंपता है? तो भारत के उपराष्ट्रपति को। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति को अपने पद, उसके पद से हटाया जा सकता है तो संसद द्वारा। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद छप्पन के खंड क के उपखंड ख के अनुसार संविधान का अतिक्रमण करने पर राष्ट्रपति को अनुच्छेद इकसठ के उपबंधित अनुच्छेद इकसठ राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने की प्रक्रिया रीति से संसद द्वारा चलाए गए महाभियोग के माध्यम से पद से हटाया जा सकता है।
नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो अनुच्छेद इकसठ द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाने की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद इकसठ। नेक्स्ट है नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति का कार्य अवधि की समाप्ति समाप्ति की पूर्व के पद से हटाया जा सकता है तो महाभियोग द्वारा। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद के किस सदन द्वारा लगाया जा सकता है? तो संसद के किसी भी सदन द्वारा। इसकी व्याख्या है, महाभियोग की प्रक्रिया का वर्णन अनुच्छेद इकसठ में किया गया है। अनुच्छेद इकसठ एक के अनुसार राष्ट्रपति पर महाभियोग का आरोप संसद का कोई सदन लगाएगा और अनुच्छेद इकसठ तीन के अनुसार दूसरा सदन उस आरोप का अन्वेषण करेगा या कराएगा तो ऐसे अन्वेषण में राष्ट्रपति को स्वयं उपस्थित होने और अपना प्रतिनिधित्व कराने का अधिकार होगा। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा भारतीय राष्ट्रपति के महाभियोग से संबंधित है? तो अनुच्छेद इकसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाने का अधिकार किसे है? तो संसद के दोनों सदनों को। नेक्स्ट है, संविधान के उल्लेखन के आधार पर राष्ट्रपति के विरुद्ध किसके द्वारा महाभियोग लगाया जा सकता है? तो संसद के दोनों सदनों द्वारा। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व की सूचना आवश्यक है? तो चौदह दिन। इसकी व्याख्या है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग संविधान के अतिक्रमण के आधार पर चलाया जा सकता है। जब संसद का कोई सदन इस प्रकार का आरोप लगाए, संविधान के अनुच्छेद इकसठ दो के अनुसार ऐसा कोई आरोप तब तक नहीं लगाया जाएगा जब तक कि ऐसा आरोप लगाने की प्रस्तावना किसी ऐसे संकल्प की अतिवृष्टि नहीं है जो कम से कम चौदह दिन की ऐसी लिखित सूचना के दिए जाने के पश्चात प्रस्तावित नहीं किया गया हो। इस प्रकार चौदह दिन की अग्रिम सूचना के साथ ही संकल्प पर संसद सदन के कुल सदस्य संख्या के कम से कम एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर भी होने चाहिए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचक गण का तो भाग है परंतु उसके महाभियोग अधिकरण का भाग नहीं है? तो राज्यों की विधानसभाएं। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद इकसठ के अनुसार महाभियोग एक अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है जो संसद में चलाई जाती है। इसमें राज्यों की विधानसभाएं भाग नहीं लेती है, जबकि अनुच्छेद चौवन ख के अनुसार वे राष्ट्रपति के निर्वाचन गण का भाग है। ध्यातव्य है कि राज्यों की विधान परिषद राष्ट्रपति के निर्वाचक गण का भाग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए तो छह माह में भर लेना चाहिए। इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद बासठ एक के अनुसार राष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति हुई रिक्ति के भरने के निर्वाचन पदावधि की समाप्ति से पहले से पूर्ण कर लिया जाएगा। अनुच्छेद बासठ दो के अनुसार यदि रिक्ति राष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग या पद से हटाए जाने के कारण हुई तो उस रिक्ति के भरने के लिए निर्वाचक रिक्ति होने की तारीख के पश्चात यथाशीघ्र प्रत्येक दशा में छः माह बीतने से पहले किया जाएगा। नेक्स्ट है, पदासीन राष्ट्रपति की पदावधि की समाप्ति से भिन्न किसी कारण से उत्पन्न होने वाली रिक्ति की दशा में रिक्ति भरने के लिए निर्वाचन आवश्यक होना चाहिए तो रिक्ति होने की तिथि से छः माह के भीतर। नेक्स्ट है, भारत में राष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग अथवा हटाए जाने पर पद में हुई रिक्ति को भरे जाने की सीमा क्या है? तो छः माह है। नेक्स्ट है, जब राष्ट्रपति मृत्यु, त्याग, पद पदच्युत या अन्य कारणों से अपने कर्तव्य को नहीं निभा सकता है तो उपराष्ट्रपति कितने समय तक राष्ट्रपति के रूप में कार्य कर सकता है? तो छः माह। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद बासठ दो के अनुसार राष्ट्रपति की मृत्यु, पद त्याग या पदच्युत या अन्य कारणों से हुई उसके पद में रिक्ति को भरने के लिए निर्वाचन रिक्ति तिथि से छः माह बीतने से पहले किया जाएगा। अर्थात अनुच्छेद पैंसठ एक के अनुसार ऐसे देशों में उपराष्ट्रपति छः माह तक राष्ट्रपति रह सकता है। नेक्स्ट है, यदि मृत्यु, त्याग पत्र अथवा हटाए जाने की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्ति हो जाए तो उस पद का कार्यभार कौन संभालेगा? तो उपराष्ट्रपति। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद पैंसठ के अनुसार यदि मृत्यु, त्याग पत्र और हटाए जाने की स्थिति में राष्ट्रपति का पद रिक्त हो तो पद का कार्यभार उपराष्ट्रपति संभालेगा। यदि किन्हीं कारणों से उपराष्ट्रपति की उपलब्ध नहीं हो तो उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या उनके, उसके न रहने पर उसी न्यायालय का वरिष्ठतम न्यायाधीश उस समय उपलब्ध है, राष्ट्रपति के कृत्यों का संपादित करेगा। राष्ट्रपति उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर के द्वारा। नेक्स्ट है, यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो कोई उपराष्ट्रपति भी न हो तब उसमें से कौन कार्यवाहक राष्ट्रपति होगा? सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है, यदि राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर कौन होगा? तो भारत का मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है, यदि भारत में राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का पद एक ही समय बिंदु पर खाली हो जाता है तो राष्ट्रपति का अस्थायी तौर पर नियमित अधिकारी धारण करेगा तो यह भारत सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट है, भारत का कार्यपालिका अध्यक्ष कौन है? तो राष्ट्रपति है। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, जिसका प्रयोग उस संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। इस प्रकार भारतीय संघ का कार्यपालिका अध्यक्ष राष्ट्रपति होता है। नेक्स्ट है, संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है? तो अनुच्छेद तिरपन। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के समस्त कार्यपालिका शक्ति निहित है तो राष्ट्रपति में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में केंद्रीय सरकार की असीधा अधिशासी शक्तियों में किसमें निहित किया जाता है? तो भारत के राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, कथन है, संघ की कार्यपालिका शक्ति भारत में राष्ट्रपति में निहित है। कारण है, कार्यपालिका शक्ति सरकार का व्यवसाय चलाने से संबंधित है। तो इसका आंसर होगा कथन कारण दोनों सत्य है और कारण सही स्पष्टीकरण नहीं करता है कथन का। इसकी व्याख्या हम लोग देखें, दोनों सत्य परंतु कारण स्पष्टीकरण नहीं करता। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला है, संघ की कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री में निहित है। दूसरा, प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तीसरा, प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद के प्रधान होते हैं। चौथा, यह आवश्यक नहीं कि नियुक्ति के समय प्रधानमंत्री संसद की किसी सदन का सदस्य हो। तो इसका आंसर दो, तीन और चार सही है। इसकी व्याख्या देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद तिरपन एक के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगा और इसका प्रयोग संविधान के अनुसार स्वयं या अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। अनुच्छेद चौवन एक के तहत प्रधानमंत्री मंत्रिपरिषद का प्रधान होता है। अनुच्छेद पचहत्तर एक के अनुसार प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा होता है। कोई भी व्यक्ति यदि संसद सदस्य नहीं हो तो वह प्रधानमंत्री बन सकता है या मंत्रिपरिषद में सम्मिलित हो सकता है, लेकिन छह माह के भीतर उसे संसद की सदस्यता अवश्य लेनी होगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय गणतंत्र का प्रमुख है? तो यह भारत का राष्ट्रपति है। इसकी व्याख्या है, भारत एक गणराज्य है जिसका तात्पर्य है भारत की राष्ट्राध्यक्ष निर्वाचित होगा, न कि वंशागत। अतः भारतीय गणतंत्र का प्रमुख या राष्ट्राध्यक्ष राष्ट्रपति होगा और इसका चुनाव अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस संशोधन द्वारा राष्ट्रपति को कोई मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है? तो चौवालीसवें संशोधन। इसकी व्याख्या है, चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा अनुच्छेद चौहत्तर एक में परंतु जोड़ा गया है। इसके तहत राष्ट्रपति का कोई भी मामला मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार किए जाने के लिए वापस भेजने का अधिकार दिया गया है। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति लोकसभा को कब भंग कर सकते हैं? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद पचासी दो ख के अनुसार राष्ट्रपति लोकसभा भंग कर सकता है, किंतु राष्ट्रपति की यह शक्ति अनुच्छेद चौहत्तर एक के अधीन है, अर्थात वह ऐसा केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर कर सकता है। उल्लेखनीय है कि मंत्रिमंडल में कैबिनेट स्तर के मंत्री शामिल होते हैं, जबकि मंत्रिपरिषद में सभी कैबिनेट राज्य उप मंत्री मंत्री शामिल होते हैं। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति की डैश अनुशंसा पर लोकसभा को भंग करा सकती है, तो मंत्रिपरिषद की अनुशंसा पे। नेक्स्ट है, लोकसभा राज्यसभा की संयुक्त बैठक किसके आयुक्त की की जाती है? तो राष्ट्रपति द्वारा। इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद 108 के तहत किसी विधेयक का दोनों सदनों के मध्य गतिरोध की स्थिति में लोकसभा तथा राज्यसभा की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति द्वारा आहूत कराई जाती है। अनुच्छेद 118 चार के तहत दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा द्वारा की जाती है।
नेक्स्ट है, अनुच्छेद 108 के अंतर्गत लोकसभा, राज्यसभा की संयुक्त बैठक की आयोजित की जाती है तो राष्ट्रपति द्वारा। नेक्स्ट है, भारतीय सदन की संयुक्त अधिवेशन निम्नलिखित में से कौन बुला सकता है? तो राष्ट्रपति। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति के संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन एक सही नहीं है? तो वह दोनों सदन में चर्चा का भाग लेता है। इसकी व्याख्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनासी के अंतर्गत भारत का राष्ट्रपति संसद का एक संगठन भाग है। वह प्रत्येक वर्ष दोनों सदनों के संयुक्त बैठक को संबोधित करता है। वह संविधान के अनुच्छेद 123 के तहत विशेष परिस्थितियों में अध्यादेश जारी कर सकता है, परंतु वह दोनों सदनों में चर्चा में भाग नहीं लेता। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति ने जिस एकमात्र मामले में अपने वीटो की शक्ति का प्रयोग किया था तो भारतीय भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक। इसकी व्याख्या है, पेशी विनियोग विधेयक के मामले में अनुच्छेद मामले में उन्नीस सौ चौवन में सॉरी उन्नीस सौ चौवन में राष्ट्रपति के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने अत्यधिक वीटो का प्रयोग किया था, जबकि उन्नीस सौ छियासी में राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक पर पॉकेट वीटो का प्रयोग किया। अत्यधिक वीटो मंत्रिमंडल की इच्छाधीन होता है, अतः पॉकेट वीटो की स्वेच्छा किया गया माना जाएगा, इसलिए विकल्प सी सही है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस राष्ट्रपति ने एक शक्ति का प्रयोग किया था जिसे संवैधानिक शताब्दी जेबी निषेधाधिकार कहा जाता है? तो ज्ञानी जैल सिंह। इसकी व्याख्या है, वर्ष उन्नीस सौ छियासी में भारत के राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह ने भारतीय पोस्ट ऑफिस संशोधन अधिनियम के संबंध में जेबी निषेध निषेधाधिकार का प्रयोग किया था। उल्लेखनीय है कि जब राष्ट्रपति दोनों सदनों द्वारा पारित बिल को अपने आ, अपने पास असीमित समय सीमा के लिए लंबित रखता है तो अर्थात वह सहमति नहीं देता, न ही पुनर्विचार के लिए लौटता है और इसे संवैधानिक शब्दावली में जेबी निषेधाधिकार कहा जाता है, पॉकेट वीटो। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किसी बिल पर अपनी स्वीकृति रोक सकते हैं? तो अनुच्छेद 111। इसकी व्याख्या है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 111 के अंतर्गत यह प्रावधान किया गया है कि राष्ट्रपति सदन के द्वारा संसद के द्वारा दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक पर स्वीकृति प्रदान करेगा या स्वीकृति रोक लेगा और विधेयक धन विधेयक के अतिरिक्त पुनर्विचार हेतु सदनों को लौटा सकेगा। नेक्स्ट है, जब कोई विधेयक संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किया गया है तो निम्नलिखित में से किसको उस विधेयक की अनुमति रोकने का अधिकार प्राप्त है? तो राष्ट्रपति को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति स्वविवेकी शक्ति है? तो इसका आंसर ई हो जाएगा। हम लोग इसकी व्याख्या ही देख लेते हैं। राज्यसभा और लोकसभा में पारित होकर राष्ट्रपति के पास आए हुए विधेयक धन विधेयक के अतिरिक्त राष्ट्रपति के द्वारा आपत्तियों सहित वापस भेजना, विधेयक को रोक कर रखना, संसद को संदेश भेजने की शक्ति राष्ट्रपति की स्वाभाविक स्वविवेकी शक्तियां हैं। अनुच्छेद छियासी दो के तहत राष्ट्रपति संसद को संदेश भेज सकता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस विषय पर राष्ट्रपति के लिए मंत्रिपरिषद से सलाह लेना आवश्यक नहीं है? तो विधेयकों पर स्वीकृति देना।
नेक्स्ट है, संविधान के अनुसार इनमें से राष्ट्रपति की विधायी शक्तियाँ कौन सी है? तो अध्यादेश जारी करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्ति की व्याख्या हम लोग देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद 111 के अंतर्गत राष्ट्रपति की वीटो शक्ति प्राप्त है, जिसका उपयोग वह मंत्रिपरिषद की सलाह से मुक्त होकर करता है। अतः किसी विधेयक का आपत्ति सहित संसद में वापस भेजना और किसी विधेयक को रोककर रखना राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्ति है। इसके अतिरिक्त अनुच्छेद अठहत्तर के तहत किसी विषय के संबंधित जानकारी के लिए प्रधानमंत्री से, से कहना और अनुच्छेद चौहत्तर एक के अंतर्गत किसी परामर्श पर मंत्रिपरिषद को पुनर्विचार के लिए वापस भेजना जैसे विषय पर भी राष्ट्रपति स्वविवेक का प्रयोग करता है। अतः विकल्प ई सही है। नेक्स्ट है, जब केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वर्ष 2002 में चुनाव सुधार पर अध्यादेश के बिना किसी बदलाव के उसे राष्ट्रपति को वापस भेजा, तब राष्ट्रपति ने भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत उसे अपनी सहमति दी? तो अनुच्छेद 123। नेक्स्ट है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्तियाँ प्रदत्त है? तो अनुच्छेद 123। नेक्स्ट है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अधीन भारत के राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्राप्त है? तो अनुच्छेद 123। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति द्वारा जारी एक अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक रखा जाना आवश्यक है? तो छह सप्ताह। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? तो इसका आंसर होगा वित्त आयोग के अध्यक्ष और संघ संघ राज्य के मुख्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री। इसकी व्याख्या देखिए, अनुच्छेद 280 एक के अनुसार वित्त आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अनुच्छेद उनचा एक दो सौ उनचालीस का पाँच के तहत संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति मुख्यमंत्री की सलाह पर करेगा। मुख्यमंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद धारण करेंगे। योजना आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति प्रधानमंत्री द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति करता है? तो उपरोक्त सभी। भारत का महान्यायवादी नियंत्रक व महालेखा परीक्षक, एक राज्य का राज्यपाल। इसकी व्याख्या देखिए, राष्ट्रपति संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के अनुसार महान्यायवादी अनुच्छेद 148 के अनुसार नियंत्रक और महालेखा परीक्षक और अनुच्छेद 155 के अनुसार राज्यों के राज्यपाल की नियुक्ति करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? तो ये उपराष्ट्रपति की, अनुच्छेद छियासठ के अनुसार। नेक्स्ट है, संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल की कृत्यों की निवृत्ति हेतु उपबंध करता है तो अनुच्छेद 160 में। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है तो राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का। अनुच्छेद एक सौ चौंसठ एक के अनुसार राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति का अधिकार राज्यों के राज्यपाल को है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय के परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? तो अनुच्छेद 143।
नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति की शक्ति के बारे में निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? तो इसका आंसर हम लोग देखते हैं। इसका आंसर होगा राष्ट्रपति की सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श को स्वीकार करना चाहिए। इसकी व्याख्या है, अनुच्छेद संविधान के अनुच्छेद 143 के तहत राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय के से किसी विषय की परामर्श प्राप्त करने की शक्ति है, परंतु उस परामर्श को स्वीकार करने की बाध्यता नहीं है। नेक्स्ट है, संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से क्या संस्था भारत के राष्ट्रपति की शक्ति नहीं है? तो इसका आंसर होगा संसद के दोनों, संसद के सदनों को संदेश भेजना। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार प्राप्त है कि वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, राष्ट्रपति की क्षमा आदि की शक्ति एक न्यायिक शक्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति को क्षमा करने की शक्ति किससे सम्मिलित नहीं है? तो इसका हम लोग व्याख्या देखें। भारतीय संविधान के अनुच्छेद बहत्तर के तहत राष्ट्रपति किसी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी व्यक्ति के दंड को क्षमा, उसका प्रतिबंध विराम का परिहार करके अथवा दंडादेश का निलंबन, परिहार व लघुकरण का अधिकार प्राप्त है, जिसमें सेना न्यायालय द्वारा दोषी सिद्ध कर दिए गए भी मामले हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस प्रकार के प्राधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त है? तो इसका आंसर होगा औपचारिक और विधिक और संवैधानिक नाम पात्र, नाम मात्र। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का कर्तव्य है कि वह निम्नलिखित में से किसको संसद के पटल पर रखवाए। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, यानी कि पहला, तीसरा और चौथा, यानी कि संघ वित्त आयोग का सिफारिश को और नियंत्रक महालेखा परीक्षक प्रतिवेदन को और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के प्रतिवेदन को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन संवैधानिक विशेषाधिकार राष्ट्रपति का नहीं है? तो वित्तीय बिल के पुनर्विचार हेतु लौटाना। नेक्स्ट है, संसद के लिए राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है? तो केंद्रीय मंत्रिमंडल करता है। नेक्स्ट है, कथन है, भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से भिन्न है। कारण है, भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलता मिलता है। तो इसका आंसर होगा कथन सही है परंतु कारण गलत है। इसके व्याख्या देखें, भारत का राष्ट्रपति निर्वाचित होता है, ब्रिटेन का राजा वंशानुगत, अतः दोनों भिन्न है। भारत का राष्ट्रपति नाम मात्र का प्रमुख है, जबकि अमेरिकी राष्ट्रपति वास्तविक प्रमुख है। ये दोनों भिन्न है, इसलिए ये सही है जबकि कारण गलत है। नेक्स्ट है, कथन राष्ट्रपति संसद का भाग है। कारण संसद के दोनों सदनों का पारित विधेयक बिना राष्ट्रपति की स्वीकृति के कानून नहीं बना सकता है। तो इसका आंसर होगा कथन कारण दोनों सही है और कथन कारण का सही स्पष्टीकरण करता है। इसकी व्याख्या देखें, संविधान के अनुच्छेद उनहत्तर उनासी के अनुसार भारत का संविधान राष्ट्रपति और दोनों सदस्यों दोनों सदनों राज्यसभा, लोकसभा से मिलकर बनेगी। राज्य के अनुच्छेद 111 के तहत संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक राष्ट्रपति की स्वीकृति के बाद ही कानून का रूप लेता है। इस प्रकार कथन और कारण दोनों सही है और कारण कथन कारण कथन की सही व्याख्या है। नेक्स्ट है, कथन है, राज्य रक्षा बलों का सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति में निहित है। कारण प्रधान सेनापति और हैसियत से राष्ट्रपति की शक्तियाँ विधायी नियंत्रण से स्वतंत्र है। तो इसका आंसर होगा कथन सही है, परंतु कारण गलत है। नेक्स्ट है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे तो ये बिहार से थे। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। वह संविधान सभा के अध्यक्ष भी थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार राज्य से थे। नेक्स्ट है, भारत के चौथे राष्ट्रपति थे तो ये श्री वी वी गिरी थे। नेक्स्ट है, दो अवधि के लिए भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। नेक्स्ट है, सर्वसहमति से निर्वाचित भारत के राष्ट्रपति थे एन संजीव रेड्डी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रपति के सर्वसहमति से चुने जाने का अभी एकमात्र उदाहरण है नीलम संजीव रेड्डी। नेक्स्ट है, सुमेलित करना है राष्ट्रपति और इसकी अवधि। तो इसका आंसर हम लोग देखते हैं, फखरुद्दीन अली अहमद उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ सतहत्तर, एन संजीवा रेड्डी उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ बिरासी, डॉक्टर जाकिर हुसैन उन्नीस सौ सड़सठ से उनहत्तर, बीबी गिरी उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन राष्ट्रपति होने से पूर्व भारत के उपराष्ट्रपति पद पर आसीन नहीं रहा? तो नीलम संजीव रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित भारत के राष्ट्रपतियों में कौन दार्शनिक राजा अथवा दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है? तो डॉक्टर राधा कृष्णन को। इसकी व्याख्या देखिए, भारत के दूसरे राष्ट्रपति तेरह मई उन्नीस सौ बासठ से तेरह मई उन्नीस सौ सड़सठ डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को दार्शनिक राजा अथवा दार्शनिक शासक के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंध रहा? तो वीवी गिरी का। नेक्स्ट है, भारत के किस राष्ट्रपति को मिसाइल मैन की संज्ञा दी गई है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। इसकी व्याख्या देखें, भारत के व्यक्ति के अनुसार ग्यारहवें राष्ट्रपति 2002 से 2007 डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम को मिसाइल मैन की संज्ञा दी जाती है, क्योंकि उन्हीं के निर्देशक में प्रारंभ एकीकृत निदेशक मिसाइल विकास कार्यक्रम के फलस्वरूप भारत त्रिशूल, पृथ्वी, अग्नि जैसी मिसाइलों के विकास द्वारा इस क्षेत्र में आत्मनिर्भर बन सका है। नेक्स्ट है, भारत के निम्न मुख्य न्यायाधीशों में से किस एक ने राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो जस्टिस एम हिदायतुल्ला। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन असंगत है? तो जवाहरलाल नेहरू है।
नेक्स्ट है, कौन सा कथन असत्य है? तो उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है, ये असत्य है। इसकी व्याख्या है संविधान के अनुच्छेद एक छियासठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का निर्वाचन संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के अनुसार एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा होता है। नेक्स्ट है, अपने कार्यकाल के दौरान भारत के राष्ट्रपति के विरुद्ध किसी भी न्यायालय में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, कारण राष्ट्रपति का पद संविधान के ऊपर होता है। तो कथन सही है परंतु कारण गलत है। इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद बावन के अनुसार भारत की एक राष्ट्रपति होगा और अनुच्छेद तिरपन के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, परंतु संसदीय शासन व्यवस्था होने के कारण राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करता है। अपने कार्यकाल के दौरान राष्ट्रपति के विरुद्ध किसी भी न्यायालय में मुकदमा नहीं चलाया जा सकता। अतः प्रश्नगत कथन सही है परंतु राष्ट्रपति का पद संविधान के ऊपर नहीं होता, इसलिए कारण गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, श्रीमती प्रतिभा पाटिल और भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम क्या है? तो इसका आंसर बारहवां होगा। नेक्स्ट है, एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देता है? इसकी व्याख्या है, संविधान के अनुच्छेद 111 में विधेयकों पर संविधान के अनुमति से संबंधित प्रतिबंध है। एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है वह अधिनियम तभी बन पाता है जब राष्ट्रपति उस पर हस्ताक्षर कर सहमति दे देता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस भौगोलिक क्षेत्र में अनुसूचित घोषित करने का संवैधानिक अधिकार किसको है? तो राष्ट्रपति को है। इसकी व्याख्या देखिए, संविधान की पांचवी अनुसूची पैराग्राफ छः में अनुसूचित क्षेत्रों से संबंधित निम्न प्रावधान है। पहला, राष्ट्रपति के आदेश द्वारा किसी भौगोलिक क्षेत्र की अनुसूचित क्षेत्र घोषित और विस्तारित किया जा सकता है। दूसरा, किसी भी समय राष्ट्रपति के आदेश द्वारा अनुसूचित क्षेत्र से के संपूर्ण अथवा किसी विशिष्ट भाग को समाप्त किया जा सकता है। तीसरा, राज्य के राज्यपाल की सहमति से राज्य के अनुसूचित क्षेत्र के क्षेत्रफल को बढ़ाया जा सकता है। नेक्स्ट है, वह राष्ट्र प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता है। यह यह उक्ति निम्न में से किस पर लागू होती है? तो ये राष्ट्रपति पर। नेक्स्ट है, भारत के पूर्व राष्ट्रपतियों में निम्नलिखित में से कौन बिहार का राज्यपाल रह चुका है? तो डॉक्टर जाकिर हुसैन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय में उपस्थित हुए थे जब सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्रपति के निर्वाचन विवाद की सुनवाई कर रहा था? तो वीवी गिरी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, राष्ट्रपति का राष्ट्रपति भवन को डिजाइन किया गया था तो एडविन लुटियंस द्वारा किया गया था। आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है पर सारा क्वेश्चन कवर कर दिया गया है। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा और रिवीजन कर लीजिएगा एक दो बार सुन के, ताकि आपका अच्छे से रिवीजन हो जाए और एग्जाम में कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक उपराष्ट्रपति को लेके। Thank you.